हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, पांच महीने के बाद india vix अपने लोएस्ट लेवल को टच किया है और सिंगल डिजिट में ट्रेड किया पिछले कुछ हफ्ते, और इस गिरावट के बाद ट्रेडर में एक पैनिक सा बन गया। अब अगर आप इन्वेस्टर हैं तो विक्स की थोड़ी वैल्यू होती है ओवरऑल मार्केट को जज करने के लिए, लेकिन अगर आप ट्रेडर हैं और ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो विक्स एक ब्रह्मास्त्र है जो आपको एक ऐसा रेंज देगा जिसकी वजह से ट्रेड करने में आसानी हो। तो वो आगे मैं कैलकुलेशन के साथ समझाऊंगा। तो अब ये विक्स है क्या चीज, किसको विक्स यूज करना चाहिए, क्या केवल विक्स के बेसिस पर हम ट्रेड कर सकते हैं, क्या ऐसा रीजन था जिसकी वजह से विक्स में इतनी गिरावट आई। आज की वीडियो में हम इन सब को कवर करेंगे और बहुत नया सीखेंगे जिससे आप मई में इस विक्स का फायदा ले सको। तो पेपर पेन के साथ रेडी हो जाना और लास्ट तक देखना कब कौन सी लर्निंग आपको नोट करने की जरूरत पड़ जाए और ट्रेडिंग में हेल्प करे। अगर आप Telegram और WhatsApp channel से नहीं जुड़े हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। डेली मार्केट खुलने से पहले बहुत सारे अपडेट और लाइव मार्केट में भी बहुत सारे अपडेट दे रहा हूं, प्रूफ आपके सामने है, जुड़ें और फायदा लें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन हिट कर लीजिएगा। और साथ में जो 10 मई से हमारी क्लास शुरू हो रही है उसमें एक महीने के लिए एक सबसे अनोखी सर्विस दी जा रही है जो आज तक कभी नहीं दी है। तो क्या है सर्विस, जानने के लिए nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कीजिए। बाकी सारे बेनिफिट तो हैं ही, बट ये सबसे यूनिक बेनिफिट है। तो विक्स का मतलब है Volatility index, जिसको अगर हम एकदम देसी भाषा में समझें तो मार्केट में कितना फियर है, कितना डर का माहौल है वो दिखाता है। बड़े इवेंट जैसे इलेक्शन हो गए, कोविड का टाइम हो गया, वॉर हो गया, ऐसे टाइम में विक्स काफी वोलाटाइल होता है और बढ़ जाता है क्योंकि उस टाइम अनसर्टेनिटी का माहौल रहता है पूरा। एग्जाम्पल से लेते हैं, आपको कोविड के टाइम में क्या दिखा वो हम विक्स के चार्ट से दिखाते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ विक्स के चार्ट पे आ गए और डेली के चार्ट पे आ गए। और डेली के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो ये वो कैंडल है जहां पर आप देख पा रहे हो कि विक्स 9.85 का लो बनाया, यानी सिंगल डिजिट में आया। और अगर आप मोटा मोटा देखोगे तो ये अपने लोएस्ट लेवल के पास ट्रेड कर रहा है, बराबर है। ये तो पहली चीज जो मैंने चार्ट पे दिखाई वो क्लियर हो गई। अब हम थोड़ा सा कोविड में आते हैं। कोविड में आने के लिए हम वीकली चार्ट पे आ जाते हैं। और ये 2020 का वो समय था जब कोविड आया था और क्या स्पाइक आया था, यानी ये वो तेजी है जो आपने पहले कभी नहीं देखी थी। ये देखिए समय और ये वो तेजी, तो ये है कोविड का टाइम फ्रेम जब डर का माहौल था। और ऐसी ही यूनिक चीजें मैं YouTube Premium membership में सिखाता हूँ। सात सौ निन्यानवे रुपए का प्लान है जहां पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। बेहतरीन लर्निंग, अगर आप एक रियल ट्रेडर हैं तो, तो ज्वाइन करें। अब एक छोटी सी कैलकुलेशन आपको दिखाते हैं जिससे ये क्लियर होगा कि विक्स से हम क्या सोच सकते हैं, समझ सकते हैं और जान सकते हैं। तो जैसे जब अभी मैं वीडियो शूट कर रहा हूं तो india vix का वैल्यू क्या है, यहां पर लाइव दिख रहा है 12.18, बराबर है। इसका यह मतलब हुआ कि मार्केट विक्स वैल्यू यानी परसेंटेज आने वाले टाइम में एक साल हो, इतना परसेंट ऊपर या इतना परसेंट नीचे जा सकता है, और ये किसी भी टाइम फ्रेम में जा सकता है। ये हुआ इसका मोटा-मोटा कैलकुलेशन। तो 12.18 से सबसे पहले तो ये पता चला कि एक साल में ये कितना ऊपर यानी 12.18% ऊपर या 12.18% नीचे जा सकता है। ये कब का हुआ? ईयरली कहानी हुई। अब इस ईयरली कहानी के बाद आता है हमें वीकली समझना है कि वीकली क्या मूव हो सकती है, राइट। तो वीकली जानने के लिए भी एक कैलकुलेशन है। एक साल में हुए टोटल 52 हफ्ते, उसको आपको निकालने हैं अंडर रूट। अब जो भी वैल्यू आ रही है आपको विक्स को उससे डिवाइड कर देना है। 52 का हफ्ता हो गया, एक साल में 52 हफ्ते हुए, बराबर है। मान लीजिए कि 10 का विक्स, एक एग्जाम्पल के लिए, ठीक है, तो 10 और 52 का रूट स्क्वायर हुआ 7.2। मैथ है, रूट स्क्वायर जो डालते हैं उससे निकालेंगे तो हुआ 7.2। तो 10 विक्स की वैल्यू हमने मानी थी, तो 10 को डिवाइड करेंगे 7.2 से, तो हमारा जो वैल्यू आएगा वो आएगा 1.38%। इसका मतलब ये हुआ कि अगले हफ्ते में मार्केट 1.38% या तो बढ़ सकता है या नीचे जा सकता है। तो उस कंडीशन में हमें वीकली मूवमेंट की कहानी पता चली कि कितना मार्केट बढ़ सकता है। लेकिन क्या बस इस बेसिस पर हम ट्रेड कर सकते हैं जब हमको रेंज पता चल गया? तो बिल्कुल नहीं। ये एक मेजर फैक्टर है जिसकी वजह से विक्स को लोग उतना ज़्यादा एनालाइज करते हैं, लेकिन बस एक फैक्टर सही नहीं है। अगर आप इस तरीके से ट्रेड कर रहे हो तो गलत है। हाँ, विक्स के कुछ ऐसे लेवल हैं जो इन्वायरमेंट बनाते हैं बायर और सेलर को डिफरेंट करने के लिए, और जो मोस्ट कॉमन भी माना जाता है, जैसे अगर विक्स 10 के पास है या उससे नीचे है तो बायर को फायदा होता है, क्योंकि लो विक्स में ऑप्शन के Premium काफ़ी कम होते हैं। और ठीक इसका उल्टा सेलर के लिए होता है। विक्स अगर 14 के लेवल से ऊपर ट्रेड कर रहा है तो सेलर के प्रोस्पेक्टिव से अच्छा होता है, क्योंकि वहां ऑप्शन के Premium काफी ज्यादा हाई होते हैं। तो अब चलते हैं रीजन पे कि ऐसा क्या हुआ था जिसकी वजह से अचानक विक्स 20% से ज्यादा गिर गया, जो आपने चार्ट पे देखा, क्योंकि ऐसा कुछ तो डर का माहौल हुआ तभी तो विक्स क्रैश हुआ। तो इसके पीछे के दो मेजर रीजन है। पहला, इजराइल और ईरान के बीच का माहौल थोड़ा ठंडा हुआ, जिससे जो मार्केट को डर था वो कम हुआ। अब इसको भी मैं दिखाता हूं चार्ट से। अब यहां पर देखिए, ये वो टाइम है जब वॉर की कहानी आई और मार्केट में डर का माहौल हुआ तो विक्स ऊपर गया, और ये वो टाइम है जब वॉर की कहानी ओवर हुई तो विक्स में जबरदस्त गिरावट हुई। तो लाइव आपको समझने को मिला होगा तो जल्दी से लाइक तो कर दीजिए। दूसरा है upcoming election. Normally most of the time देखा गया है कि इलेक्शन के बाद विक्स कूल ऑफ हो जाता है, जैसे कि 2014 में हुआ था, एक ही दिन में 35% विक्स गिर गया था और 2019 में 30%। लेकिन इस बार मोस्टली लोगों को ये लग रहा है कि पॉलिटिकल पार्टी एक ही है जो स्ट्रांग है, इसलिए कहीं ना कहीं ये भी एक रीजन है कि भैया आएगा तो मोदी ही टाइप वाली स्टोरी, जिसके कारण मार्केट में गहमा गहमी नहीं है। और तीसरा है reduction in lot size of Nifty. Lot size कम होने की वजह से पार्टिसिपेशन और बढ़ेगी लोगों की और ओटीएम स्ट्राइक के बिड और आस्क में भी डिफरेंस आएगा, और ये भी कहीं ना कहीं एक कारण है विक्स थोड़ा सा कूल ऑफ हुआ है। तो अब उम्मीद करता हूं आपको विक्स के बारे में सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। इसके अलावा भी अगर आपको लगता है कि मेरे से कुछ मिस हुआ है तो कमेंट में बताइएगा, जिससे हम आपसे कनेक्ट कर सकें। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए, प्यार दीजिए, मोहब्बत दीजिए, फॉलो करते रहिए। Thank you.